गूट मॉर्निंग एप्रिपड़ी गेट स्टूटेंस आज का जो हमारे लिए न्यू टोपिक है इस इन्थेल्पी ओफ अटोमीजेशन ओके बहुत इंट्रेस्टिंग टोपिक है अगर आपने पीछे के जो भी कंसेप्ट अभी अब तक हमने करवाए हैं अगर वो आपके मा अटोमीजेशन को करने से पहले हम एक बार फिर बात करेंगे कि कोई भी जो हमारा एलिमेंट्स है उन एलिमेंट्स की इलेक्ट्रों कॉन्फिक्रेशन क्या है इलेक्ट्रों कॉन्फिक्रेशन के बाद उस एलिमेंट के पास कितने नंबर ओफ अन्पेर इलेक्ट्रों भी है तो यहसा कि हमने बात की थी फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज की दिस इस स्केंडियम एलिमेंट तो स्केंडियम एलिमेंट की एलेक्ट्रों कॉन्फिग्रिशन आपको बचो बहुत अच्छे से पता है 3D14S2 उसके बाद अगर बात करते हैं टाइटेनियम की टाइटेनियम के पास भी 3D24S2 means 2 अनपेर इलेक्ट्रों आप देख सकते हो फस्ट केस के अंदर 1 अनपेर इलेक्ट्रों था only same case वैलेडियम के पास 3 अनपेर इलेक्ट्रों है और क्रोमियम के अंदर आप देख सकते हो 5 unpair electron यहां पर और 6 यहां पर है आप मेगनीस को चक कर सकते हो मेगनीस के पाथ 5 unpair electron यहां पर है और 4s2 यहां पर electron pairing के अंदर है तो आपने दिखा electron configuration को बहुत अच्छे से clear कर चुके हो तो आज का जो हमारा new target है इस topics के अंदर जो आपने बात करनी है आपने electron configuration को अच्छे से पढ़ चुके हो electron configuration के बाद आपने जो next point को observe करना है next point को आपने अच्छे से जो observe करना है वो देखना है बचेंग कि उन elements के पास number of unpair electron कितने है for example अगर बात करते हैं आप देख सकते हो scandium के पास 1 unpair electron है titanium के पास 2, vanadium के पास 3 chromium आप देख सकते हो having the highest unpair electron this element having the 6 unpair electron okay manganese आप के पास 5 हुए और iron आप के पास 4 unpair electron है quald के पास आप देख सकते हो यहाँ पे 3 unpair electron है nickel 2 है और यहाँ पे copper के पास सिर्फ 1 unpair electron है और zinc के पास कोई भी unpair electron नहीं है तो इस पूरे pattern के अंदर आप इस बात को observe कर रहे हो इंदा scandium, titanium, vanadium unpair electron 1 था, 2 थे, 3 थे और यहाँ पे 6 होगे scandium, titanium, vanadium और chromium तक number of unpair electrons are increases इसके पास 6 के बाद आप फिर observe करना यहाँ पे unpair electron 4 है, 3 होगे, 2 होगे फिर next आप देख सकते हो, 1, 1 होने के बाद जिनके पास कोई भी unpair electron नहीं है means initially scandium to chromium number of unpair electrons are continuously increases और उसके बाद number of unpair electrons जो हैं, वो continuously decrease कर रहे हैं तो इन्हीं चीजों को point करते हुए जो हम next topic पढ़ने वाले हैं next topic के अंदर जो आज हमारा जो topic है, that is enthalpy of atomization enthalpy of atomization को हम यहीं से clear करेंगी, तो एक बार हम उसकी definition पढ़ रहे हैं फिर आपको बताते हैं, enthalpy of atomization होता क्या है, तो यहां पर आपने ध्यान से देखना है enthalpy of atomization means होता है, enthalpy change when a compound once are broken into the component atoms are reduced to individual atoms, it means होता है, कि आपका कोई वी ऐसा molecule हो उस molecules को आपने उसके atoms के अंदर break करना है for example, यहां पर आप देख सकते हो, यहां पर एक H2 लिया, H2 को आपने H plus H के अंदर break कर दिया इस molecule को break करने के लिए जो आप enthalpy use कर रहे हो, उस enthalpy को हम enthalpy of atomization का नाम देंगे clear, और most important जो point है इसके अंदर, enthalpy of atomization is depend upon the number of unfair electrons clear, it means जिस element के पास number of unfair electron जाता होगी, उस element की enthalpy of atomization भी जाता होगी तो आप पूरे pattern के अंदर अगर बात को, उस points को हम दवारा clear करते हैं, तो आप देख सकते हो, इस complete pattern के अंदर, जो आपकी enthalpy of atomization होगी scandium, titanium, vanadium और chromium तक increase होगी, उसके बाद number of unfair electron है, वो continuously decrease कर रहे हैं, तो enthalpy of atomization आपकी decrease कर जाएगी तो यहाँ से आप एक point, जो most important point है, chromium की enthalpy of atomization सबसे ज़्यादा highest होगी because this element having the highest number of unfair electron, clear? अब इसके बाद हम बात करते हैं, जो important point है, कि आप यहाँ पे दिखा हुआ है, कि for 3D element, 3D जो series है, उसमें chromium के पास number of unfair electron ज़्यादा होने के कारण इस element की enthalpy of atomization maximum रहेगी, clear? इस graph को भी आप अब बचे ध्यान से देख सकते हैं, जो भी हमने अभी बात की है, कि enthalpy of atomization शुरू के अंदर increase करती है, उसके बाद आपकी enthalpy of atomization decrease कर जाती है, clear? अब हम जो next point, जो important point है, वो बात करने बाले हैं यहाँ पे, जी, अब जो हमारा next point है, that is melting points, अगर आपके mind के अंदर मेंटा melting point अच्छे enthalpy of atomization clear है, तो enthalpy of atomization से आप melting point को बहुत अच्छे से clear कर सकते हो, because ध्यान रखना है जिस element की enthalpy of atomization जादा होगी, उस element का melting point भी जादा होगा, I repeat again, melting point is completely depend upon the enthalpy of atomization, means जिस element की enthalpy of atomization जादा है, उस element का melting point भी जादा होगा, clear? आप छोटी से बात हम करते हैं, कुछ element ऐसे हैं, यहाँ पर एक बार आपने दवारा बात करनी है, आपने clear किया कि chromium having the highest melting point, because chromium having the highest number of unfair electron, बड़ यहाँ पर कुछ अनकस्टिट जो example मिलेंगे हमारे को, zinc having the lowest enthalpy of atomization, ध्यान रखना है, chromium की enthalpy of atomization सबसे जादा थी, और zinc की enthalpy of atomization सबसे कम होगी, because this element does not having the unfair electron, clear, इसके बाद ध्यान रखना है, जो हमारे पास जो unexpected example मिला, unexpected molecule element मिला, जिसके enthalpy of atomization बहुत ही जादा कम है, इस इस मेगनिस, तो मेगनिस आप चेक कीजिए, मेगनिस के पास five unfair electron है, according to our concept, हमारे concept के according, this molecule के पास enthalpy of atomization काफी ज़्यादा होनी चाहिए थी, but actually में जब इसकी बात हुई, मेगनिस के पास enthalpy of atomization इतना नहीं होता, जितना हम observe करते हैं, because, ध्यान रखना है बटा, मेगनिस having the half-filled stable electron configuration, half-filled stable electron configuration के कारण, this molecule does not form the bond with another elements, I repeat again, मेगनिस की stable electron configuration होने के कारण, मेगनिस अपने किसी भी दूसरे element के साथ bonding नहीं करता, इस कारण मेगनिस के पास stable electron configuration है, stable electron configuration के कारण, जिए दूसरे element के साथ bonding नहीं करेगा, और जब bonding नहीं करेगा, तो it means, इसके पास enthalpy of atomization भी कम होगी, तो इस point को बटा आपने जुरूर ध्यान रखना है कि मेगनीज हमारे according highest highest enthalpy of atomization होना चाहिए था बट इसका बहुत ही कम enthalpy of atomization होता है अब आजाए ये बटा जो भी concept हमने enthalpy of atomization के लिए बोले भही completely concept melting और boiling point के लिए रहेंगे melting and boiling points is completely depend upon the enthalpy of atomization means it is depend upon the number of the unpaired electrons if an element having the more number of unpaired electrons that element having the high melting and boiling points clear तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कुछ है अभी आपने यहाँ पर ध्याम से देखा इस बात को भी आप बिल्कुल अच्छे से चेक कर सकते हैं इस points को कि जिस element के पार number of unpaired electron ज्यादा है उस element का melting and boiling point भी ज्यादा होगा अब इसके बाद हम बात करें यहाँ पर चोटी सी chromium, molybdenum and tungsten because this element belongs to 3D series this element belongs to 4D series and this element tungsten w जो आप mention किया हुआ है यहाँ पर this element having the belongs to the 5D series and on down the chromium, molybdenum and tungsten की तरफ मूब करते हैं melting point is increases तो अब आपने ध्याद देना है कि यहाँ पर number of unpaired electron के कारण इनका melting point ज्यादा होता है अब हम बात करेंगे कि chromium, molybdenum and tungsten on down the group जैसे जैसे 3D series से 4D, 4D से 5D की तरफ मूब कर रहे हैं इस series के अंदर melting point continuously increase करेगा because यहाँ पर number of unpaired electron तो सभी के पास सेम है but on down the group size of the element is increases okay size of the element increase करने से melting point भी increase कर जाता है और यहाँ पर भी आप ध्यान से चेक कर सकते हो due to high melting point of tungsten used in developed filaments यह बात आप सभी वच्चों को पता ही होगी clear तो यहाँ पर आप इस बात को भी चेक कर सकते हो यहाँ पर graph mention किया गया है जो melting points को represent कर रहा है okay thank you